यह है बंगाल में दुर्घटनाग्रस्त हुई Bikaner Guwahati express train. यह Train पटरी से उतर गई है। यहाँ पर आप इसका इंजन देख सकते हैं। नए साल में नए रेल मंत्री के कार्यकाल में यह पैसेंजर Train की पहली भीषण दुर्घटना है।
बहुत ही अनफॉर्चुनेट दुर्घटना है ये। रेस्क्यू पे फोकस है, टोटली relief रेस्क्यू पे ऑलरेडी मेडिकल टीम पहुंच चुकी है। गैस कटर्स लेके कोच से बाहर निकालने के लिए वो भी पहुंच चुकी है टीमें। senior ऑफिसर site पे पहुंच चुके हैं और पूरी तरह से हम लोग अभी ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी फ़ोन करके पूरे दुर्घटना की जानकारी ली और रेस्क्यू ऑपरेशंस की जानकारी ली है। हमारा फोकस है जल्दी से जल्दी रेस्क्यू पे हो, सभी लोग निकलें, मेरे पैसेंजर साथी। और एक्सग्रेशिया भी अनाउंस कर लिया है already General Manager North Eastern ने।
यह पैसेंजर Train उत्तरी बंगाल के दोमुहानी इलाके में दुर्घटनाग्रस्त हुई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से दर्जन भर से ज्यादा रेल डिब्बे पटरी पर तितर-बितर पड़े हुए हैं। यहाँ आसपास रेल यात्री बैठे हुए हैं। ये देखिए किस तरीके की भीषण दुर्घटना है। ये फोटो देखकर आपको अंदाजा हो जाएगा ये दुर्घटना जबरदस्त है। यहाँ पर जिस तरीके की ये दुर्घटना हुई है उसको देखकर यही कहा जा सकता है कि इसमें लोगों को काफी नुकसान हुआ है। लेकिन इसमें एक चीज तय है कि अगर ये ICF डिब्बे ना होते, यानी पुराने तरह के डिब्बे ना होते, तो इतना नुकसान नहीं होता। यानी जो इसमें जान का नुकसान हुआ है, जिन लोगों की जान गई है वो जान नहीं जाती और डिब्बे एक दूसरे के ऊपर नहीं चढ़ते। और इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ सुधांशु मनी जी हैं जो कि लखनऊ से जुड़ रहे हैं। आइए उन्हीं से बात करते हैं। ICF के पूर्व जीएम रह चुके हैं। सुधांशु जी, आपका स्वागत है NewsStation में।
नमस्कार, नमस्कार।
सर, आज जिस सब्जेक्ट पर बात हो रही है वो निश्चित तौर पर दुखद है। क्या कहेंगे सर, अगर ये एक्सीडेंट जो है इसमें एलएचबी coaches होते इस Train के अंदर तो इतनी ज्यादा नुकसान नहीं होता, कहा जा सकता है ये सर?
आ, जी, जब आपने मुझे इस प्रोग्राम पे बुलाया उससे पहले मैं टीवी पे देख रहा था और इमेजेस आपने भी यहाँ दिखाई, तो इसमें दो तीन चीजें हैं। पहली तो आपने ठीक कहा कि बहुत दिन बाद ऐसा हादसा हुआ है जिसमें अभी तो पता नहीं है कितने लोगों की मौत हुई है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि नंबर अच्छा खासा होगा। तो बहुत दिन बाद हुआ है। और ऐसा क्यों? आपने भी कहा कि पिछले कुछ सालों से इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूवमेंट में Railway में अच्छा काम हुआ है और इंफ्रास्ट्रक्चर मेनली ट्रैक, इसके इंप्रूवमेंट से ये केसेस ऑफ derailment ये कम हो जाते हैं।
अब इतनी बड़ा, इतनी बड़ी Railway सिस्टम है, कभी ना कभी कोई ना कोई चूक हो गई कहीं पे, क्या हुआ अभी हम लोग नहीं कह सकते, वो जांच का विषय है कि derailment हुआ क्यों। अब आते हैं आपकी बात पे कि अगर एक कंसिडरेबल सीड स्पीड पे derailment हो जाए तो coaches जो हैं वो ऐसी डिजाइन की होनी चाहिए कि वो ना तो capsize हो ना एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाएं। जो आप यहां देख रहे हैं वो capsize हो गई, गिर गई हैं, एक दूसरे के ऊपर चढ़ गई हैं। और जब ऐसा होता है तभी फेटलिटी तभी होती है, वरना लोगों को कुछ चोटें आ सकती है, लेकिन आमतौर पे मरते नहीं हैं लोग। अब देखिए एलएचबी coaches को चलते हुए, लार्ज स्केल पे चलते हुए अब लगभग 20 साल होने जा रहे हैं। आप पूरे एक्सीडेंट्स का इतिहास उठाइए तो जब भी ऐसे डिरेलमेंट्स में एलएचबी कोच इन्वॉल्व हुई हैं, कई एक्सीडेंट्स हुए हैं जिनमें वो derail हुई coaches, हमेशा उनकी कपलिंग की रिजिडिटी, उनका एंटी एंटी क्लाइंबिंग फीचर ऐसा है कि वो रिजिडिटी बनाए रखती है derailment के बाद भी, तो और न capsize होती है, थोड़ी थोड़ी टिल्ट जरूर हो जाती है बट capsize नहीं होती और एक दूसरे के ऊपर कभी नहीं चढ़ती। इसलिए ऐसे सारे एक्सीडेंट्स में, इससे ज्यादा स्पीड पे हुए एक्सीडेंट्स में भी चोटें लगी लोगों को, लेकिन मौत नहीं हुई कोई। आज तक पूरे एलएचबी के इतिहास में शायद एक ही केस है और उसका रीजन कुछ और था, कपलिंग में कुछ ब्रेकेज आ गई थी और उसमें कुछ लोग मरे जरूर थे। अदरवाइज कभी किसी भी एक्सीडेंट में मेरी नॉलेज में ऐसा नहीं हुआ कि एलएचबी coaches वाली Train में derailment की वजह से एक दूसरे पे coaches क्लाइंब कर गई हों या capsize कर गई हों और लोग मरे हों, ऐसा नहीं हुआ। तो इससे साफ जाहिर है कि धीरे धीरे सारी ICF की coaches आपको बदल देनी चाहिए। इन ICF coaches ने हमें सर्विस दी है, फिफ्टीज से लेके आज तक दे रही है। ये हम लोग टेक्नोलॉजी लाए थे, लेकिन अब अब वक्त आ गया है कि ये जान माल का जो ये नुकसान होता है इसको कर्ब किया जाए। तो कैसे किया जाए? उन 2017 से जब हम मैं ICF में ही था उसी टाइम से हम लोग ने फैसला लिया और बोर्ड ने अप्रूव किया कि ICF coaches का प्रोडक्शन एकदम बंद कर दिया गया। तो उसको चार साल से ज्यादा हो गया, उसके बाद से सिर्फ एलएचबी coaches बन रही हैं। लेकिन हमारा बड़ा लंबा चौड़ा Railway सिस्टम है, मुझे लगता है आज की डेट में भी कोई पैंतीस से चालीस हजार ICF coaches अभी भी सर्विस में होंगी और ये 25 साल इनकी सर्विस लाइफ होती है। तो थ्योरेटिकली जो चार साल पहले, सवा चार साल पहले बनी, वो भी अब से 20 साल बाद तक सर्विस में रहेंगी। तो इसके बारे में सोचना पड़ेगा। मुझे लगता है कि इनको कोई एक पॉलिसी ऐसी लानी पड़ेगी कि और एक्सपीडिशियसली इनको आ, सिस्टम से बाहर किया जाए और इनको एलएचबी coaches से रिप्लेस किया जाए। तो इसके लिए पैसे की जरूरत होगी, रुपयों की जरूरत होगी।
तो ऐसा तो है नहीं कि अनलिमिटेड फंड हैं Railways के पास। तो मैं इतना कहूँगा कि आज के दिन हम लोगों ने कैपेसिटी ICF में और बाद में आरसीएफ, एमसीएफ में भी coaches मैन्युफैक्चर करने की कैपेसिटी इतनी पहुँचा दी है कि आठ साढ़े आठ हजार coaches हर साल बन सकती है। जबकि आप पिछले दो तीन साल से कोविड और दूसरी चीजें हुई उसके आसपास नहीं पहुँच रहे हो। तो एक तो इमीडिएट जरूरत है कि coaches का मैन्युफैक्चर आठ हजार से ऊपर पहुँचाया जाए, जो कि बड़ी आसानी से हो जाएगा इन प्रोडक्शन यूनिट से, और ICF coaches रिप्लेस की जाए। जहाँ तक फंड्स का सवाल है तो Railway आज इतने अपने वर्किंग डीजल लोको ये जो एसेट्स हैं उनको बैठाए हुए हैं और इलेक्ट्रिक लोको और बनते जा रहे हैं। इलेक्ट्रिफिकेशन के खिलाफ मैं नहीं हूं, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि आप प्रायोरिटीज थोड़ी चेंज करिए और जगहों से पैसे आप बचाइए, कुछ दिन और डीजल लोकोज इस्तेमाल कर लीजिए, उससे आपके लॉन्ग टर्म जो आपका टारगेट है उसमें बड़ा हल्का फुल्का फर्क पड़ेगा। और फंड्स को डाइवर्ट करके ज्यादा से ज्यादा एलएचबी coaches बनवाइए और ICF coaches को रिप्लेस करिए। तो ये एक लॉन्ग टर्म सेफ्टी के लिए जरूरत मुझे लगती है। इतना मैं बोल सकता हूँ ये अभी एक्सीडेंट की जो पिक्चर्स हैं उनको देख के। बाकी एक्सीडेंट क्यों हुआ ये तो अभी बोलना ठीक नहीं होगा, क्योंकि इतना इतना मुझे दिखाई दिया कि मिड सेक्शन में हुआ है, या यानी कोई ये derailment का केस है, पॉइंट क्रॉसिंग पे नहीं लग रहा था जो मुझे पिक्चर से समझ में आया, लेकिन पक्की खबर मेरे पास नहीं है अभी।
सर, यहाँ पर एक और चीज हम समझना चाहते हैं कि जब ICF coaches को अनसेफ कहा जाता है, क्या वजह होती है सर?
देखिए, वही जो मैंने आपसे कहा कि उस समय इसमें एक कोलैप्सिबल ट्यूब्स की डिजाइन थी जिससे ये शुरू का पार्ट कोलैप्स हो जाए और इंपैक्ट जो है मेन कोच में नहीं जाए, ये एक फीचर था ये, लेकिन बहुत कारगर नहीं साबित हुआ वो। और कोलैप्स करने की बात तो दूर, जब हाई स्पीड पे इंपैक्ट होता है, आप ये सोचिए कि एक कोच डिरेल हुई तो वो उसकी जो इनर्शिया है वो जमीन ने रोक ली, पहिए जमीन पे चले गए, वो एकाएक रुक गई। उसके पीछे जो कोच है उसमें पूरा मोमेंटम है, अब वो जो फोर्स है वो पूरा इस कोच पे आएगा, वो उसको दबाएगा भी और उसी मोमेंटम में ऊपर चढ़ने लगेगी। तो इस ये ऊपर ना चढ़े इसके लिए कोई प्रोटेक्शन ICF कोच में नहीं था, उसकी स्क्रू कपलिंग थी, उसमें ऐसा कोई फीचर नहीं था। एलएचबी में ये टाइट लॉक कपलिंग है जो ये रिजिडिटी देती है कि वो पूरा शॉक एब्जॉर्ब करके कोच को अपनी जगह पे बने रहने देती है। वो चाहे इधर उधर हो जाए, बेंड हो जाए, डिरेल हो जाए, लेकिन ना दूसरी कोच पे वो चढ़ती है और ना capsized होती है।
सर, जैसा कि हमें लगता है कि इतने ढेर सारे कोचेज हैं, इनको Railway ने डिसाइड तो कर लिया है कि सारे एलएचबी करने हैं, उसमें टाइम लगा। फॉर द टाइम बीइंग ऐसा नहीं हो सकता है कि इसकी स्पीड कम रखी जाए आईसीएफ की।
जी।
आईसीएफ को क्यों आप सौ पे चलाना चाहते हैं अगर इस तरीके की कोई एक्सीडेंट होता है और अगर क्लाइमेट की कंडीशन हमारी ऐसी है कि ट्रैक भी कई बार हो सकता है, साथ ही साथ उसमें सबोटाज की भी चीजें हैं, क्योंकि देश यानी अलग तरीके का है, हर तरीके की चीजें हैं, हर तरीके की प्रॉब्लम है, तो उसमें क्या ICF coaches को कम स्पीड में नहीं चलाया जा सकता है? आप आप बहुत तेज मत चलाइए, 50-60 की स्पीड पर चलाइए, तो क्या इस तरीके का एक्सीडेंट होगा?
ठीक है, तो आपकी बात को अगर आगे बढ़ाएँ, यानी कि इंफीरियर सर्विस में इसको चलाया जाए जहाँ बहुत ज्यादा स्पीड की जरूरत ना हो। तो अभी भी ICF coaches बहुत सी मेल एक्सप्रेस ट्रेन में चल रही हैं और वहाँ पे उनको तो आप लो स्पीड पे नहीं चला सकते। द सो कॉल्ड हमारी जो स्पीड है वो 100, 110, 120 तक चलाने की जरूरत, अब शायद 120 की तो कोई भी नहीं होगी, लेकिन 110 तक चलने वाली अभी भी ट्रेन हैं जिनमें ICF coaches हैं। तो उनको जल्दी से जल्दी एलएचबी से बदलना है। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि आप प्रोडक्शन बढ़ाइए, आठ नौ हजार coaches बनाइए और ऐसी coaches आप इस, इस स्पीड पे अगर बनाएंगे तो मुझे लगता है एक दो साल में आप सारी जो इंपॉर्टेंट मेल एक्सप्रेस ट्रेन हैं जो इस सौ से ऊपर स्पीड पे चलती हैं वो तो सब बदल जाएंगी भी, और 100 किलोमीटर पर प्रति घंटा वाली ट्रेन भी काफी कुछ बदल जाएंगी। तो आपकी बात आधी सच मानूंगा। अभी जहां ICF coaches चल रही हैं और Train की स्पीड 100 के आसपास है, 100 से ऊपर है, उसको तुरंत ड्रास्टिकली स्पीड घटाना तो संभव नहीं होगा, because वो पूरा उसका Train का जो फंक्शन है वो डिस्टर्ब हो जाएगा, टाइम टेबल डिस्टर्ब हो जाएगा। लेकिन इमीडिएट एक लॉन्ग टर्म प्लान बनाने की जरूरत है और उसकी पहली रिक्वायरमेंट है कि आप एलएचबी coaches बनाने का आठ से नौ हजार हर साल, और मैं तो यहां तक कहूंगा शायद ज्यादा भी, क्योंकि पॉसिबिलिटी है इन तीन प्रोडक्शन यूनिट्स में। इस पे जल्दी फैसला होना चाहिए। और इंफ्रास्ट्रक्चर के इंप्रूवमेंट का तो काम अच्छा चल रहा था Railway में, इधर ये देखिए बहुत दिन बाद ये हादसा हुआ है, तो उसमें भी और जो इंप्रूवमेंट्स पॉसिबल हैं वो भी जरूर करने चाहिए।
सर, एक इसी से जुड़ा हुआ छोटा सा सवाल है, जिसको आखिरी सवाल है।
जी जी जी।
सवाल ये है कि Railway ने अभी हाल फिलहाल में प्राइवेट Train के लिए ICF कोच का की बात कही हो, कहा प्राइवेट Train चलाएंगे ढेर सारे। अगर ये इस तरीके के coaches हैं और कहीं ना कहीं ज्यादा स्पीड में आप नहीं चला सकते, तो प्राइवेट प्लेयर्स क्यों लेंगे इन ICF coaches को? एक सवाल उठता है सर।
जी, वो हम बात आपकी सही है। वो जो टूरिस्ट ट्रेन्स के नाम पे पुरानी ICF coaches को, वो मेरे भी बहुत समझ में नहीं आया था कि क्या मंशा है मिनिस्ट्री की, क्योंकि प्राइवेट प्लेयर्स वो पुरानी कोच लेके उसको मॉडिफाई करेगा, एक तो उसको मॉडिफाई करना ही बहुत मुश्किल होगा जिससे उसको पैसेंजर्स मिले, आफ्टर ऑल कोई वैल्यू देगा पैसेंजर्स को तभी तो वो आएंगे। और सेफ्टी के बारे में तो वो कुछ भी नहीं कर पाएगा because वो तो उनकी डिजाइन है, जैसी है वैसी रहेगी।
तो आपकी बात में दम है, वो टूरिस्ट ट्रेन के नाम पे पुरानी ICF coaches को देने का मुझे नहीं लगता वो प्रोजेक्ट चल पाएगा। उसमें आगे क्या हुआ अभी मुझे कोई खबर नहीं है, पर मुझे नहीं लगता प्राइवेट प्लेयर्स बहुत इंटरेस्टेड होंगे कि ICF की coaches लेके वो ट्रेन चलाएँ। उनको एलएचबी coaches का शेल आप दें और अंदर का, अंदर की फर्निशिंग वो करें, उसमें वो फिर भी इंटरेस्ट ले सकते हैं।
मनीष साहब, आपका ढेर सारा धन्यवाद NewsStation से बातचीत के लिए।
Thank you, thank you. अब तो यही उम्मीद है कि बहुत लोग ना इसमें फेटेलिटीज कम से कम रहें। देखिए आज पता लगेगा क्या हाल है। जी।
Thank you sir. तो यहाँ पर हम यही उम्मीद करते हैं कि जो लोग उस दुर्घटना में दुर्घटनाग्रस्त हुए हैं, साथ ही साथ जिनको परेशानी हुई है, उनको Railway जल्द से जल्द सहायता दे और जल्द से जल्द उनको मदद पहुंचाए। साथ ही साथ एनडीआरएफ के टीमें भी पहुँच गई हैं, क्योंकि डिब्बे एक दूसरे के ऊपर चढ़ गए हैं, उसके लिए कटर्स चाहिए, साथ ही साथ मदद चाहिए। जिन लोगों को जो उसमें फंसे हुए हैं उनको निकालने का काम चल रहा है। तो इस तरीके की दुर्घटना दोबारा ना हो, इस पर काम करने की जरूरत है। तो देखते रहिए NewsStation, फिर मिलेंगे दोबारा।